Hello Pisces, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले Yes और No Reading, ठीक है। तो आपके मन में जो भी सवाल है आप यूनिवर्स से डायरेक्ट पूछ सकते हो। यहाँ पे आपको Yes, नो, पॉसिबली और चेक अगेन से आंसर मिलेगा। और चेक अगेन का मतलब है कि आपको अपना क्वेश्चन चेक अगेन करने की ज़रूरत है, एक बार इस पर फिर से विचार कीजिए जो आप पूछ रहे हो, ठीक है। और अगर आपको बोर्ड पे जैसे होता है, बहुत लोग कहते हैं नहीं नहीं विश्वास है, ठीक है, हम टैरो से भी आपके लिए कार्ड्स देखेंगे, जो भी आंसर आपका आएगा, ठीक है, हम टैरो से भी देखेंगे और आपको कंफर्मेशन देंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो आप अपने इंटेंशन को सेट कर लीजिए और अपना जो भी क्वेश्चन है वो पूछ लीजिए। ओके, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड, आप प्लीज़ अपना इंटेंशन सेट कर लीजिए। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड Pisces, क्या मैसेज है उनके लिए, क्या आंसर है उनके लिए उनके क्वेश्चन का। Thank you universe, thank you so much. Please guide Pisces. Thank you universe, thank you so much. Please guide Pisces. Pisces आपका आंसर नो है, आपके लिए नो आंसर आ रहा है, ठीक है। हम देख लेते हैं क्यों आ रहा है no answer. Thank you universe, thank you so much. ठीक है, आइए देखते हैं। Universe please guide Pisces, no answer क्यों आया है, प्लीज़ गाइड। ये आपका मास्टर कार्ड है, the tray the day trader. Universe please guide. Disappointment, tower, journalist. मुझे ऐसा क्यों लग रहा है आपका जो भी क्वेश्चन है ना, जैसे कि आप ही के लिए खतरा बन सकता है, आप ही को ही प्रॉब्लम में डाल सकता है। The Eon, देखिए आपके लिए आ, शायद ये अच्छा नहीं है, ठीक है। जो भी आपने मांगा है, जो भी आपका क्वेश्चन है, सबसे सेंटर पे टावर है, ठीक है। इसमें जो भी है आपका इसमें डिसअपॉइंटमेंट मिल सकता है, या फिर हो सकता है लोग आप पे ही उंगली उठाए या आप पे ही दस सवाल किए कि ऐसा क्यों किया, ठीक है। आप आपको ऐसा लगेगा कि शायद आपको ये फील हो कि आपको ये रहेगा कि मैंने ये डिसीजन लिया ही क्यों आखिर, ठीक है। बाद में आप अपने आप से सवाल ना करें, इसलिए यूनिवर्स ने शायद पहले ही नो कह दिया, क्योंकि इसमें जो रिजल्ट है आपको वो डिसअपॉइंटमेंट से ज़्यादा और कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। डिसअपॉइंटमेंट से ज़्यादा और कुछ नहीं मिलेगा आपको इसमें। और एंजल्स ही चाहते हैं, मुझे दिखाई दे रहा है एंजल्स ही चाहते हैं कि आप ये काम मत करो। तो हो सकता है वो पूरी कोशिश करे कि आपका ये काम बिगड़े, ठीक है, आप इस तरफ मत जाओ, ठीक, क्योंकि ये चीज़ आपको खुद ही प्रॉब्लम में डाल देगी आगे जाकर, ठीक। या तो हो सकता है इससे सही लोग जुड़े नहीं हैं, ठीक, अ, या तो ऐसा है कि, अम, इसमें ट्रू इमोशंस नहीं है। ये जो भी क्वेश्चन, ये आपका जो भी क्वेश्चन है, अगर ये लव बेसिस पे है तो यहाँ पे लोगों के ट्रू इमोशंस नहीं जुड़े हैं, या फिर ऐसे लोग इससे कनेक्टेड हैं जो आपको हार्म कर सकते हैं, इमोशनली हर्ट कर सकते हैं, ठीक है। करियर से भी है या आपका इन्वेस्टमेंट या मनी से भी है, तो भी मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे आपको, अ, या तो लोग पैसा लेके भाग जाएँगे, या तो आपको, अ, यहाँ पे मतलब वो डिफ़िकल्टीज़ का सामना कर सकता है। अगर आप सोचो सामने वाला मुझे अंडरस्टैंड करे तो भी वहाँ पे वो चीज़ें नहीं दिखाई दे रही है, ठीक है। कोई जॉब है तो उसमें भी आपको डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल सकती है, ठीक। या जॉब से निकाला भी जा सकता है कुछ लोगों को, किसी तरह के जॉब से निकाला भी जा सकता है, ठीक है, या सैलरी रोक के रखी जा सकती है, ठीक है। अगर मैरिज के लिए रिगार्डिंग पूछा है तो मैरिज में डाइवोर्स और मैरिज अनसक्सेसफुल होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। यहाँ पे आप उस पर्सन के साथ खुश नहीं रहोगे, चाहे वो लव लाइफ हो चाहे जो भी है, ठीक है। तो यहाँ पे यूनिवर्स आपके काम बिगाड़ेगा, नहीं होने देगा, या तो नहीं होने देगा और आपने कर भी लिया तो फिर यही परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा, सिंपल। तो इन चीज़ों के लिए मतलब यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है साफ-साफ कि इट्स ऑल अबाउट बिजनेस। और अगर बिजनेस के रिगार्डिंग भी आपने क्वेश्चन पूछा है तो बिजनेस में भी मुझे प्रॉब्लम्स आती दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो अगर ये, अ, लव और इम-, इमोशंस वाली बात है तो भी जैसे लग रहा है ये लव और इमोशंस नहीं, यहाँ भी बिजनेस हो रहा है, ठीक है, यहाँ भी बिजनेस हो रहा है, मतलब दिल से कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो हमेशा हम सोचते हैं ना कि हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ हमें सेटिस्फैक्शन मिले, वहाँ हमें हैप्पीनेस मिले, सुकून मिले, वो चीज़ यहाँ नहीं है। चाहे आप जॉब के लिए जा रहे हो या मैरिज करके जा रहे हो या एज अ लव में किसी पर्सन के पास जा रहे हो, वो सुकून वो हैप्पीनेस यहाँ पर नहीं है। यहाँ पे डिज़ास्टर है, टावर है। और यूनिवर्स या आपके एंजल्स या स्पिरिट गाइड्स जो भी आपको देखते हैं, आपके साथ है, वो आपको प्रोटेक्ट करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, बचाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। शायद सामने वाला पर्सन या जो भी है जो आपको जॉब ऑफर कर रहा है, या तो हो सकता है आपका पार्टनर है, वो अभी हो सकता है आपको बहुत अच्छा लगे कि ये तो वही है जिसको मैं ढूंढ रहा हूँ या ढूंढ रही हूँ, या वही जॉब है जो मैं चाहता हूँ, और ये कितने अच्छे हैं, कितने कोऑपरेटिव हैं, कितने सपोर्टिव हैं, लेकिन बाद में चीज़ें अलग हो जाएंगी, ठीक है। तो अभी हो सकता है ये चीज़ आपको बहुत अच्छी लग रही हो और अपने तरफ अट्रैक्ट कर रही हो, पर कहते हैं ना हर चमकती चमकती चीज़ सोना नहीं होती, और यहाँ पे भी वही चीज़ है। आपको ये चीज़ अट्रैक्ट बहुत कर रही है पर ये शायद आपके लिए नहीं है, तो अपने क्वेश्चंस को जो भी आपने पूछा है एक बार सोच समझ लें, ठीक है, फिर फैसला लें। तो ये थी आपकी रीडिंग यहाँ पर Pisces. अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अगर अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.